इसमें धिला है प्रणतु जो प्रशन पूछाओं उस पर आय हुए जवाब से कई पूरक प्रशन उत्पर्ण होते हैं पहला पूरक प्रशन उत्पर्ण होता है कि पंजियन कारेरे द्वारा रईश्टी पूरो मौके का पर भूमी का सत्यापन नहीं करना और भवन निर्माण एँ निर्माण कारे खुली भूमी बता कर कराया जाता है जिसे सासन को राजस्टी की प्राप्ती नहीं होती सुल्क में कमी आती है इसे रोकने के लिए आप निर्देश जारी करेंगे क्या हो समय समय पर इसके संबंद में जो सिकायते प्राप्त होती उसके निराकरणगी क्या वेहोसता है आज भी तमंतिवी जी कलेक्टर वाले लूप पर वापिस आगए है सम्माननी अध्याक्ष महोदा है एक बार आप पहट के आड़ा फिर बताएगी इसके लिए फिट्नेस लगता है पेट को छुपाने के लिए कुर्टा पजामा पहनना उजीत नहीं कुर्टा पजामा अच्छा है लेकिन पेट को छुपाने के लिए अच्छा नहीं है माननी अध्याक्ष महोदा है जो सम्मानिय सदस्य जी ने प्रश्ण उठाया है बहुत महत्पूर्ण है और पंजियन में उन्होंने कई प्रकार के विशंगतियों का उल्लेक किया है और इनको रोकने के लिए पंजियन में बहुत सारे सुधारों की प्रक्रिया हम लगातार विभाग दोरा किया जा रहा है अध्यक्ष महदा है और बहुत सारे ट्रांसपरेंसी के भी स्टेप लेने की हम प्रयास कर रहे हैं जो और विशेश रूप से अभी पिछले साथ महिने में जो एक कदम उठाया गया है वो विभागी सतरकता प्रकोष्ट का गठन करने का किया गया है अध्यक्ष महदा है उनको आकस्मिक रूप से भी देख सकेगी और कोई सिकायत आएगा तो उसकी उच इस तरी जाच करने के लिए एक सेपरेट विभागी सतरकता प्रकोष्ट विजिलेंस सेल का गठन किया है अध्यक्ष महदा प्रशन का जवाब अपूर्ण है मैंने पूछा है समय समय पर सि व्योस्ता बनाई है क्या किनों ने कहा है राज इस तरी जब की सिकायते जिला इस तर पर पंजियक कारेने पर होती हैं चली इस पर दूसरा प्रस्ण मैं पूछता हूँ बेलतरा विधान सबाज इस पर मेरा प्रस्ण आधारित है सासन के नियमा उन्सार राजस अनुभाग कारवाई सुनिश्चित हुई है अध्यक्ष महोदय जो सिकायत के संबन में पहले सदस्य महोदय ने कहा तो वहां पर जो सिकायत जिला इस तर पर की जाती है उनमें ज्यादातर ये रहता था कि वहीं लोग पंजियन के रहते हैं और वहीं पर सिकायत होती है इसलिए निराक घुर्खंड के टुकड़ों के बारे में सम्मान्नी सदस्य की चिंता है वो अभी बहुत जायत चिंता है और जो उन्होंने अपने विधान सभाचेत्र बेलतरा के लिए जो प्रश्न किया है उसमें भी कई खसनों को प्रतिबंधित किया गया है और जिन खसनों को अभी तक कोई हमारे पास सिकायत नहीं आई है अगर कोई भी खसरे में जो प्रतिबंधित खसरा है प्रतिबंधित खसरों की सूची में सदश्य मोधय को दे दूंगा और उसमें कोई भी पंजियन हुआ होगा तो उसमें निश्टीत रूप से कारवाई की जाए मानिय देक मोदे एक विशह और संग्यान में आया है कि आपके कारेकाल के समय ही कोटवारी जमीनों पर प्रतिबंद की व्योस्था दोजास साथ और दोजार आक में लगाई गई थी प्रंतु पिछले पांच वर्थ सों में बेलतरा विधान सभा और विलासपुर जिले में को जमीनों को क्या निरस्किया जाएगा पंजियन मैं माननी मंत्री मोदे चाप के माधियर तो जानना चाहता हूं माननीय द्यक्ष मोदे कोटवारी भूमी सास्किय भूमी ही होती है उसे केवल सेवा के जो सासन के प्रति सेवा जो करता है कोटवार उसके लिए सेवा भूमी क उस समय इस पर प्रतिबन लगाने का काम किया गया था तो अगर ऐसा कोई मामला है जो पिछले सालों में हुआ है जैसा कि सम्मानी सदस्ये ने कहा है तो उसकी निश्चित रूप से हम जाच कराएंगे और जो इसमें देखना पड़ेगा कि राजस्वमी भाग से जो रिपोर् कोटवारी जमीन के खरीद भिक्री का तो वो किस इस्तर पर है क्या क्योंकि कई के सैसे अध्यक्ष मोदय जिनमें हुआ है कारवाई करने के लिए पहल भी की गई लेकिन वो किसी न्यालाय में या किसी उच्छ न्यालाय में इस्थगन की स्थिती में है तो जो भी स्थिती म पूरो सरकार ने तीस परच्ण की इस्टाम ड़्ूटी में छूट दे दी आपने उसके जाकर के आपने रहाश्टी सुलक बढ़ा दी तो क्या रहाश्टी सुलक बढ़ाए तो क्या उसके अंदर केस पेमेंट टी आफने शिवकार किया चेक ये ड्राप से क्यो सिवकार नहीं किया पंजीन करले में इसका इसपस्टिक रणाप देंगे हजारों केज ऐसे मानी अध्यक जी के लोगों ने जाकर के चेक दिया, ड्राप दिया, मना कर दिया, थाभ ये नहीं लगेगा केज पेमेंट तो कितने लोगों ने इस प्रदेश की अंदर जो 30 परचेंट छूट दी उसका लाब उठा करके कितने परचेंट लोगों ने जो आपकी सुल्क थी वो नगत में जमा की है यह आकड़ा आपके पास होगा यह एक बार इसका परिक्षण कराएंगे यह मेरा अगर है अध्याक्ष मोदय सम्मानी सदस्य ने जो बिंदू उठाया है गाइड लाइन दर का उस पर मैं कुछ सदन के समक्ष रखना चाहता हूं कि सम्मानी सदस्य ने एक लाइन कहा कि उसे बढ़ा दिया गया तो उसे मैं सबसे पहली स्पष्ट करना चाहता हूँ देख्षमद है उसे बढ़ाने का कोई काम नहीं किया गया है पिछले सालों में पिछली सरकार के समय में 30 परशेंट की छूट गाइडलाइन रेट को कम कर दिया गया था उसका नोटिफिकेशन 31 मार्च 2024 तक था 31 मार्च 2024 को वह जो नोटिफिकेशन की डेड़ थी वह सवय में समाप्त हुई है तो कोई बढ़ाने वाला विसाय नहीं है अध्यक्षमद है कुछ चीज़े मैं बताना चाहिए एक मिर में मैं सून तो लो मैं गाइडलाइन का नहीं के रहा हूँ उस पर भी आउंग उस पर अध्यक्षमद है पहले मेरा जवाब देने दिया जाए तो इसमें बहुत सारे विसाय आया अध्यक्षमद है प्रदेश में की गाइडलाइन डेट बढ़ गया यह हो गया वो हो गया जब कैसा कुछ नहीं था बढ़ाया नहीं गया था नोटिफिकेशन का डेट खतम होता एक बिन्दू दूसरा बिन्दू महत्पूर्ण है अध्यक्षमद है कि जब हम सोचते हैं कि गाइडलाइन डेट का कम है या ज्यादा है तो उसका सीधा प्रभाव केवल जमीनों के प्लाट के खरीदी बिक्री करने वाले लोगों और बिल्डर पर ही सहरों में ही नहीं 4 times 30% की कमी मतलब 4 times में 120% का भूर जन में किसानों को नुक्सान हो रहा था ध्यक्षमद है इसलिए यह स्टेप किसानों के हित में भी रहा दूसरा चीज में कहना चाहतो है ध्यक्षमद है जब मार्केट रेट में गाइडलाइन रेट में बहुत अंतर अगर आ जाता है तो लोवर मिडिल क्लास के लोग निम्नम अध्यमवर्गी परिवार के लोग जब बैंकों में लोन लेने के लिए जाते हैं तो जो उनको लोन चाहिए गाइडलाइन रेट कम होने करन लोन ने मिल पाता अध्यक्षमद है इसलिए भी यह इस्टेप मध्यमवर्गी लोगों के की हम अभी मेरे पास जानकारी नहीं है अद्यक्षमद है मैं उसकी पूरी जानकारी कठा करके संभानी सदसी को उपलाब्द कराऊंगा और आगे बताना चाहूंगा बनी कि आगे के लिए एक मित मित एक मित यह मत्त昨ak उसके अंदर एक नंबर का पैसा आदमी का कम लगा आपने लेकिन उदर जाके इस टाम डूटी में को अंदर तो आपने वो कर दिया लेकिन मुद्रांग सुल्क के अंदर जाकर के आपने कमी कर दिया लोगों ने क्या किया रहिष्टी सुल्क तो पटा है लेकिन रहिष्टी स पूरे प्रदेश में 99% केस में जमा हुआ जी है मेरा इतना ही निम्यतर है कि एक तब राजयस्पा-न रॉक्सान भी की उड़त और तो लोगों ने केस बे जीनोंने जमा किया और लोगोंने ड्राफ जमा किये तो इसको मना कर दिया उसको कीस conference की केस की डिटेल्ट दे दूबा प्रेटि मैने अधिक्षजी कैया मानने मंत्री जी जी कहा कि कोटवार मन के जमीन हाँ पूरा सास्की जमीन होते यहने जहाँ फिर उन्यका उसर देंगे कैंगे मैं आप जमक्राइब काना चाहता हो कि कोटवार जमीन दूपर कार करते हैं जो कोटवारी जमीन के विशय आया था उसमें विशय बताया जब कि माल बुजारी से प्राथ भी कोटवारों के जमीन पर भी रोक लगी हुई है वो भी पंजयन निस्पादित हो रहे हैं लेकिन एक विशय बहुत महत्पूर्ण है इस आधार वेरिफिकेशन का प्रावधान नहीं आज जिनांक तक पंजयन सुल्क ओनलाइन लेने के लिए कोई प्रावधान की विवस्था नहीं है नगरी निकाय राजस्व और TNC जिसको हम अर्बन आवास के मांद्यम के मानते हैं इंडिया कोई सयुत कार्य प्रनाली नहीं जिससे राजस्व की प्राप्ति में कमी ना हो और स्रमानी सदस्य ने आदर्नी राजस मुरज जी न भी प्रशन उठाया था केस पेमेंट का तो आर्लाइन भुकतान की सुविधा आल्रेडी प्रारंभ की जा चुकी है और जो कैस पेमेंट अगर कोई कर रहा है तो उसको छूट जरूर दी गही कैस पेमेंट करने से लेक प्रयास करेगा तो उसमें उससे आसानी से कैच किया जा सकता है इसके लिए एक मोबाइल एप भी बना दिया गया है और आने वाले समय में पेपर लेस मोबाइलेस और फेसलेस रेजिस्ट्रेशन के और हम आगे बढ़ रहे हैं हमारी कोशीश है कि आने वाले समय में घर से अब पूछ रहे हैं आपकी प्रस्ट में आपके माध्यम से भी त्मंत्री जी का ध्यान आत्रिश्ट करवाना चाहता हूं हमधिका करakylar यह बहुत चोटा है वहां पर पंजियन कराने वारों की संख्या बहुत है बैठने की वहां ब्युस्ता नहीं रहती है और अगर उपपंजियत छूटी में चला गया तो दूसरे उपपंजियत की वहां उपलब्ज़ता नहीं है और आईडी चेंज़ करने में कम से 5-7 दिन लगते हैं उस पिरियद में पंजियन कारे बंद हो जाता है ये बहुत बड़ी एक समस्या है खालिया का नहीं आतरिश्ट करवाना जा रहा हूँ हाँ कि पंजियन जब होते हैं तो पंजियन अधिकारी संबंधित रजिस्टेशन को रोख कर मुल्यांकन करने जाते हैं जिससे आर्थिक लाफ राफ करके उस औवे खसरे को पंजिक रित कर देते हैं मैं माननी मंत्री जी सो आपके माध्यम से जानना चाहता हूं क्या कि ऐसे अधिकारियों के विर्द्व कारवाई सुनिश्चित होगी कि दिए अधिक्ष्मों होते हैं यह बहुत रयोएन्यू का मसला बहुत पेचीदा है हर जगा हर विधान सभाष छेत्र में यह कोई सुसान सुकला जी की अकेले समस्या नहीं है और यह बिलास्पुर की समस्या नहीं है मैं आपके माध्यम से माननी मंत्री जी से कहना चाहता हूं कि सदन में बैठे हुए 90 विधायकों को जिनका जिनका भी जिला है वहां के कलेक्टर को आप ये निर्देस्क देंगे क्या कि वहां प विधायक की उपस्तिती में हो सके तो प्रभारी मंत्री अगर वहां रह सकते हैं तो उनकी उपस्तिती में सिर्फ रेवेन्यू के मसलों में हमारी बात को सुनने का प्रयास सरकार करेगी क्या एक और दूसरा यह है द्यक्ष्मोंद है कि हर बात को तो विधान सब हमें नहीं लगा सकते ना कितनी समस्या को विदान सब हमें लाते रहेंगे हम आप जिले इस तर पर एक समय के अंदर में मीटिंग फिक्स करेंगे क्या कि गवर्बिंट का अडर जाएगा क्या कि हम लोगों को बुला के हमारे अपने पने छेद की अलग-अलग समस्या है तो उसमें रजि करके आप सदन में घोसना करें कि हर जिले में मीटिंग उलाई जाएगे और उसमें विदायक को कंपल सरी बुला के उनके समक्ष ही और सांसत को और प्रभारी मंतरी आएं तो उनका तो अधिकार भी है स्वागत भी है तो ये मीटिंग आप फिक्स कराएंगे क्या हम आपका 80% प्राब्लम हमारा वहीं साल्ब होगा और नहीं होगा तो आज सुसांत लगाए हैं अभी मेरा ध्याना करसन आ रहा है भुईयाँ वाला तो ये प्रस्न पूछ पूछ के कितना लगाएंगे उतना तो कारेकार प्रस्न होगे लंबा हो आप बता दीजिए फ्लीज अवसर दे रहा हूँ एक दोलों को जवाब अब जे सब कर सुन लो आप फिर आखरी में एक सर्ज जवाब दे जरा राम कुमार को चलो राम कुमार जी माने देक्षा जी अभी मंत्री जी बोला तरह इसी कि कोटवार मन के जमीन है पूरा सास्की होते लेगिन ओं तो कलेटर रह पक्का जमीन है साइद आपला मन्तरी है कोटवार मन करी होना चाहिए और कोटवार तो यसना कमजोर वेकती है ठानेदार जात है कोई मर फस्या के ओल लिकाल कोटवार चल दी लिकाल हर चारों तरह प्ले कोटवार हर डंडा खाते डाट खाते आओकर जमीन के पतन ये काब स सब ओकर दूसमा ने मौर आप से निवेदान है चार पिडिले सेवा करता आवा थे कोटवार का जा आकर देखे दू भूते चाहू नहीं रहे ओकर लिकाल चिंता करना चाहिए और सब से जूर मिलके मैं कहना चाहता हूँ कोटवार के जो माल गुजारी जमीन है और पक्का अध्यक्ति आपके माध्यम से चुखी रजिष्टी के संबन में मानी चर्चा हो रही है मैं मानी मंत्र जी से निवेदान करना चाहता हूँ जहां भी जादा तर मैं अपने जिलेम देखा हूँ कि रजिष्टी जो सूट लिया जाता है उतो राजस्तों में जाता है लेकिन ह हमारे है सारे रजिष्टियों में अनिवारे तीन हजार पांच एरा दस रहर से रेट बंधा हुआ है अकुद भरष्ट चाहर होता है हर बिना पैसे दिये कोई रजिष्टी नहीं होती उसको रोखने के लिए क्या आप कोई सार्थक कदम उठाएंगे क्या मैं आप से निव रेरा के साथ बैक वर्ड और फारवर्ड इंटिगरेशन भूईया साप्ट वेर के साथ इंटिगरेशन यह सारे इस्टेप ले रहे हैं मॉबाई एप बना रहे हैं उससे सारे डाकुमेंट्स को कोई देख सकता है अप्लोड कर सकता है इस इसतर तक हम ले जाने का बड़ा क काम कर रहे हैं अध्यक्ष मोदै सम्मानी सदस्य राजेश जी ने अंभिकापूर का विशाय उठाया तो वहां पे कम होने करान सेट अप की समस्या आती है अध्यक्ष मोदै पीछले इस बार के दोज़ार 24-25 के बजट में रिवन्यू स्टाफ में 15 अतहसिलदार नापसिलदा जो रामकुमार जी ने विशाय उठाया कोटवारी का वो मूल रूप से राजसो विभाग का विशाय है और दसकों से जो विवस्था चली आ रही है उसी संदर्म मैंने कमेंड किया है कि सास्किय जमीन जो होती है वो सेवा भूमी होती है लेकि कोटवार के हितों के इस्थानी इस्तर पर इसूस को एडरेस किया जा सके तो टेक्नोलाजी के माध्यम से काफी कुछ इसका समधान हो पाएगा सब लोगों का इंटीग्रेशान रहेगा तो टुक्डे की जमीन नई भीक पाएगी तत्काल भूईया शाफ्टवेर से लिंक रहेगा तो प्रेंशी लाके टेक्नलोजी लाके चीजों को सुधारने का प्रयास किया जा रहा है कहीं पर कोई विशेश सीकायत हो तो ततकाल हमें दे हम उसकी ततकाल जाच कराएंगे और रिवन्यू के बृद्धी का जहां तक सवाल है ध्यक्ष महुदै शेसो संतानवे करोड तक पिछ जाच टीम गठित की जाएगी और जाच टीम को वहां पर उनके बेलतरा बिलाजसवा में भेजा जाए जाए जिए मानिय अध्यक्ष महुदै अरे भाई गजेंद यादव जी जो